इप्टा निकालेगी ढाई आखर प्रेम की देशव्यापी सांस्कृतिक पदयात्रा। 28 सितंबर 2023 से 30 जनवरी 2024। पिछले साल इप्टा ने आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष को समर्पित ढाई आखर प्रेम की सांस्कृतिक यात्रा की शुरुआत प्रख्यात मनीषी राहुल सांकृत्यायन के जन्मदिन एवं प्रगतिशील लेखक संघ के स्थापना दिवस 9 अप्रैल को रायपुर, छत्तीसगढ़ से की थी। इस यात्रा में इप्टा ने अपने नाटकों, गीतों, नृत्य एवं अन्य सांस्कृतिक कार्यक्रमों के जरिए छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के 300 से अधिक गांवों, कस्बों, शहरों में लाखों आम मजदूर, किसानों, महिलाओं, दलित, आदिवासियों और आम नागरिकों से आत्मीय संबंध स्थापित करते हुए प्रेम, समन्वय, सौहार्द और एकजुटता का संदेश दिया। यात्रा का समापन 22 मई 2022 को इंदौर में हुआ। इस साल 17 मार्च से 19 मार्च 2023 तक डाल्टनगंज, झारखंड में हुए इप्टा के राष्ट्रीय अधिवेशन ने फैसला लिया है कि 2023 में भगत सिंह के जन्मदिन 28 सितंबर से पूरे देश के 20 से 22 राज्यों में ढाई आखर प्रेम की पदयात्रा की जाएगी, जिसका समापन महात्मा गांधी के शहादत दिवस 30 जनवरी 2024 को दिल्ली में होगा। यात्रा में प्रगतिशील लेखक संघ, जनवादी लेखक संघ, जन संस्कृति मंच, दलित लेखक संघ, जन नाट्य मंच एवं विभिन्न प्रदेशों, जनपदों के अनेक श्रमिक, महिला, किसान, दलित, आदिवासी, पर्यावरण एवं विभिन्न मुद्दों पर काम करने वाले अनेक सामाजिक, सांस्कृतिक संगठन शामिल होंगे। ढाई आखर प्रेम की सांस्कृतिक यात्रा असल में स्वतंत्रता संग्राम के गर्भ से निकले स्वतंत्रता, समता, न्याय और बंधुत्व के उन मूल्यों के तलाश की कोशिश है जो आजकल नफरत, वर्चस्व और दंभ के तुमुल घोष में डूब सा गया है। गो कि वो हमारे घोषित संवैधानिक आदर्शों में झिलमिलाते हुए हरफों के रूप में, गांधी के प्रार्थनाओं में और हमारी आशाओं में अभी भी चमक रहा है, जिसका दामन पकड़कर हमारे किसान गांधी के अहिंसा और भगत सिंह भगत सिंह के अदम्य साहस के रास्ते अपनी कुर्बानी देते हुए डटे हैं। यह यात्रा उन तमाम शहीदों, समाज सुधारकों एवं भक्ति आंदोलन और सूफीवाद के पुरोधाओं का सादर स्मरण है, जिन्होंने भाषा, जाति, लिंग और धार्मिक पहचान से इतर मनुष्य के मुक्ति एवं लोगों से प्रेम को अपना एकमात्र आदर्श घोषित किया है।
प्रेम जो उम्मीद जगाता है, प्रेम जो बंधुत्व, समता और न्याय की पैरोकारी करता है, प्रेम जो कबीर बनकर पाखंड पर प्रहार करता है, प्रेम जो भाषा, धर्म, जाति नहीं देखता और इन पहचानों से विमुख होकर धर्मनिरपेक्षता का आदर्श बन जाता है। आइए ढाई आखर प्रेम का इस यात्रा के बहाने बापू के पास चलें, भगत अशफाक, बिस्मिल्लाह और अनेका अनेक शहीदों के पास चलें, उस हिंदुस्तान में चलें जो अंबेडकर के ख्वाब में पल रहा था, जो विवेकानंद और रविंद्रनाथ टैगोर के उदात्त मानवतावादी आदर्शों में व्यक्त हो रहा था। मानवतावाद जो अंध राष्ट्रवादी मानव द्रोही विचार को चुनौती देते हुए टैगोर के शब्दों में उन्नत भाल और भय से मुक्त विचार में मुखरित हो रहा था, जहां ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले और पंडिता रमाबाई जैसे लोग ज्ञान के सार्वभौम अधिकार के लिए लड़ रहे थे, जो आज तक भी हासिल नहीं किया गया है। यह यात्रा नफरत के बरक्स प्रेम, दया, करुणा, बंधुत्व, समता से परिपूर्ण न्यायपूर्ण हिंदुस्तान को समर्पित है, जिसे हम और आप मिलकर बनाएंगे, जो बनेगा ज़रूर। वो सुबह कभी तो आएगी, वो सुबह हम ही से आएगी, वो सुबह हम ही से आएगी। लखनऊ से प्रेसमैन न्यूज़ के लिए जाहिद अली की ये ख़ास रिपोर्ट।